पाकने में भी दुआ कबूल करें। और पर मेहरबानी आपका भी धन्यवाद। शादी के लिए माँ चेलवाने की नाव।
शामली के तीन फीट के अजीम मंसूरी का ढाई साल की मेहनत के बाद निकाह हो गया है। शादी के बाद अजीम मंसूरी के परिवार में खुशी का जश्न मनाया जा रहा है। आसपास के नेता और लोग बधाई दे रहे हैं। अजीम मंसूरी ने अपनी पत्नी को मुंह दिखाई में सोने की अंगूठी दी है। साथ ही अपनी पत्नी की पढ़ाई आगे भी जारी रखने की बात कही है। कैराना के रहने वाले अजीम मंसूरी ने दो साल पहले कोतवाली में तहरीर देकर परिजनों के खिलाफ कार्रवाई की मांग करके शादी कराने की बात कही थी। मामला मीडिया में आने पर दो साल में कई रिश्ते वालों के मैसेज अजीम मंसूरी के पास आए थे, जिसमें करीब तीन या चार महीने पहले अजीम मंसूरी की हापुड़ के महजतपुर में बुशरा बेगम से शादी पक्की हो गई थी। बीती रात अजीम मंसूरी की बुशरा बेगम के साथ निकाह हुई। अब अजीम मंसूरी के परिवार में खुशी का जश्न है और लोग अजीम मंसूरी को शादी की बधाई दे रहे हैं। परिवार वालों ने अजीम की शादी की उम्मीद छोड़ दी थी। शादी होने के बाद उनके चेहरे पर मुस्कान है। बता दें कि शादी के बाद अजीम मंसूरी का कहना है कि मीडिया ने मेरी खबरों को प्रमुखता से दिखाया था, जिसके बाद रिश्ते आने शुरू हुए थे और अब बुशरा बेगम के साथ मेरी शादी हो गई है, जिसकी पढ़ाई मैं आगे भी जारी रखूंगा और मैंने मुंह दिखाई में उसको सोने की अंगूठी दी है। ये बातें कह रहे हैं अजीम मंसूरी। हापुड़ के बुशरा से निकाह करने वाले अजीम मंसूरी बेहद खुश हैं। अजीम दूसरी कक्षा पास है तो वहीं अजीम की बेगम बुशरा ने बीकॉम कर रखा है। अजीम ने कहा है कि जीवन साथी मिलने से वह खुश है। शीघ्र ही वह उमरा करने मक्का शरीफ जाएंगे। कैराना के मोहल्ला जोड़वा कुआं निवासी हाजी नजीम मंसूरी के तीन फीट कद के बेटे अजीम मंसूरी की बारात बुधवार देर रात हापुड़ में निकाह के बाद दुल्हन बुशरा को लेकर कैराना लौटी, जहां शादी का जश्न मना। अजीम की बेगम बुशरा का कद भी तीन फीट ही है। घर पहुंचने पर उनकी मां ने दोनों को आशीर्वाद दिया है। दरअसल पिछले साल तीन फीट वाले अजीम मंसूरी ने कोतवाली में पहुंचकर पुलिस से शादी कराने की गुहार लगाई थी। कहा था कि सर, आप पुलिस की हूटर वाली गाड़ी बुला लो और मेरे साथ घर पर चलो। मेरे अब्बू अम्मी से मेरी शादी कराने के लिए सिफारिश कर दो। मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। बता दें कि अजीम बेहद शिद्दत से निकाह करना चाहते थे। वो काफी लंबे समय से अपने सपनों की रानी की तलाश में जुटे हुए थे। निकाह कराने के लिए अजीम ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लेकर पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव व मुलायम सिंह से भी गुहार लगाई थी। कुछ समय पहले उसने शामली महिला थाने में पहुंचकर भी निकाह कराने के लिए गुहार लगाई थी।
उसने जिला प्रशासन और पुलिस अधिकारियों से भी मदद मांगी थी, लेकिन बात नहीं बन रही थी। अजीम ने अधिकारियों से गुजारिश की थी कि उनसे लड़की ढूंढ ली है, लेकिन अब घर वाले नहीं मान रहे हैं, आप जाकर घर वालों को शादी के लिए राजी करा दीजिए। हालांकि पुलिस अधिकारियों ने घर वालों से बात की तो उनका कहना था कि वे मकान बनाने के बाद दोनों भाइयों की शादी एक साथ कराना चाहते हैं। बहरहाल अब अजीम का सपना साकार हो गया है। शामली के कैराना क्षेत्र के मोहल्ला जुड़वा कुआं निवासी हाजी नसीम मंसूरी के सबसे बड़े बेटे अजीम मंसूरी का कद महज दो फीट छह इंच है। अजीम का कहना है कि उनके माता-पिता छोटा कद होने की वजह से उनका निगाह नहीं करा पा रहे थे, लेकिन अब निगाह होने से वह बेहद खुश हैं।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।